Netaji Subhas Medical College जो कि बिहटा पटना में है, आज मैं इसके Fee Structure के बारे में बताने वाला हूं। बिहार के बाकी सभी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की Fee Structure मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के अंत में शेयर कर दिया है। राज्य के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों को लेकर अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आपके स्क्रीन दोनों ही जगह मौजूद है। Netaji Subhas Medical College बिहार का नया प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, जहां MBBS की पढ़ाई वर्ष 2020 से ही शुरू हुई है। भले मेडिकल कॉलेज नया नवेला हो, पर फी के मामले में इसने बिहार के पुराने मेडिकल कॉलेजों को भी पीछे छोड़ दिया है। जो Fee Structure मैं आपको अभी बताने वाला हूं वो वर्ष 2020 का है। अगर इस वर्ष इस कॉलेज की फ़ी में कोई बदलाव होता है तो उसे मैं Exams Hub के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट कर दूंगा और उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Netaji Subhas Medical College का एनुअल Tuition Fee है पंद्रह लाख पचास हजार रुपये। इसके बाद आपको यहाँ रहने के लिए एसी वाला हॉस्टल मिलेगा। अब ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेज वाले फोकट में आपको एक लोटा पानी ना पिलाएं तो यहाँ एसी वाला कमरा फ्री में कैसे मिलेगा? इसके लिए आपको हर साल दो लाख रुपए अलग से देने होंगे। अब आप ये मत कहना कि अगर हम हॉस्टल में ना रहें और बगल के किसी लॉज में ही अपना खटिया लगा लें तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा, not allowed. आपको कॉलेज के एसी वाले कमरे में ही रहना होगा। कॉलेज ने काफ़ी खर्च करके एसी लगवाया होगा भाई, पैसा तो वसूलेंगे। वैसे दो लाख में कितने एसी मिल जाएंगे, गौर करने वाली बात है। पढ़ने रहने की बात हो गई, अब खाने की चर्चा करते हैं। कॉलेज द्वारा आपको फाइव कोर्स मील दी जाएगी और इसके लिए mess charge के रूप में हर साल आपको एक लाख बीस हजार रुपये देने होंगे। इसके अलावा पचास हजार रुपये आपको transport fee के रूप में हर साल देने होंगे। यानी कुल मिलाकर इस मेडिकल कॉलेज में पढ़ने के लिए आपको हर साल उन्नीस लाख बीस हजार रुपये देने होंगे। इसके अलावा एडमिशन के समय दो लाख रुपए Security Money के रूप में भी जमा करना होगा, जो कि रिफंडेबल है। कॉलेज का कहना है कि इसे सेकेंड ईयर के फ़ी में एडजस्ट किया जा सकता है। एग्जाम फ़ी और यूनिवर्सिटी फ़ी के लिए अलग से चार्ज लिए जाएंगे। इन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की फ़ी देखकर लगता है कि इन्हें कॉलेज बॉस्टन में खोलना था, लेकिन गलती से बिहार में खुल गया। बिहार जैसे गरीब राज्य में अगर अप्रॉक्सीमेटली एक करोड़ रुपए खर्च करके अब छात्र डॉक्टर बनेंगे तो आने वाले हजार सालों में भी कोई MBBS डॉक्टर हमें राज्य के किसी गांव में देखने को नहीं मिलेगा। समय आ चुका है कि सरकारें प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की फ़ी नियंत्रित करने के लिए ठोस कदम उठाए, वरना प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज भी गरीबों से कोसों दूर हो जाएगी।